नमस्कार दोस्तों, Getsuccess247 के एक और न्यू वीडियो में आप सभी का स्वागत है। तो दोस्तों आप सभी के लिए लेके आ चुका हूँ फिर से rajasthan_current affairs का एक और वीडियो। आज है चार मई, चार मई के इंपॉर्टेंट current affairs यहाँ पे देखने वाले हैं। तो चलिए वीडियो को शुरू करते हैं और वीडियो को एक लाइक ज़रूर करना और शेयर भी करना। कल जो मैंने आपसे क्वेश्चन पूछा था पहले उसका जवाब आपको यहाँ पे दे देता हूँ कि राजस्थान की कौन सी नदी रुंडित सरिता कहलाती है। तो काफ़ी दोस्तों ने सही जवाब दिया था, बाणगंगा नदी। डी ऑप्शन आपका यहाँ पे करेक्ट था। अगला ये क्वेश्चन आपके लिए आज का क्वेश्चन है, इसका जवाब आपको देना है कमेंट बॉक्स में कि गौतमेश्वर, गौतमेश्वर धाम किस जिले में स्थित है? प्रतापगढ़, चित्तौड़गढ़, बांसवाड़ा या फिर उदयपुर। इसका जवाब आपको देना है कमेंट बॉक्स में। तो चलिए आज के करंट अफेयर के क्वेश्चन के साथ यहाँ पे स्टार्ट करते हैं कि हाल ही में राजस्थान के किस व्यक्ति को रक्षा मंत्रालय की स्टैंडिंग कमेटी का सदस्य बनाया गया है। और हमारे काफ़ी दोस्त पूछते हैं कि क्या ये करंट अफेयर की जो rajasthan_current affairs की जो ये क्लास है, ये वीडियो है, क्या ये डेली आता है? तो जी हाँ दोस्तों, ये डेली आता है। डेली सुबह छः बजे यानी कि मॉर्निंग में सिक्स ए एम आपको ये वीडियो मिलता है। तो चैनल को सब्सक्राइब कर लेना और बेल आइकन को क्लिक कर लेना ताकि जैसे ही वीडियो अपलोड हो आपके पास नोटिफिकेशन आ जाए। तो यहाँ पे जो इसका करेक्ट ऑप्शन होगा दोस्तों वो हो जाएगा हनुमान बेनीवाल। डी ऑप्शन आपका यहाँ पे करेक्ट हो जाएगा। हाल ही में राजस्थान के हनुमान बेनीवाल को रक्षा मंत्रालय की स्टैंडिंग कमेटी का सदस्य बनाया गया है। अगला देखते हैं दूसरा क्वेश्चन के मुख्यमंत्री अशोक गहलोत ने जन सेवा अभियान की शुरुआत किस जिले से की? ये थोड़ा सा पुराना क्वेश्चन है, हालांकि 2020 का ही क्वेश्चन है, इंपॉर्टेंट है। अभी आप सभी को पता है कि लॉकडाउन चल रहा है तो इस वजह से ज़्यादा current affairs के क्वेश्चन हो नहीं पाते हैं, इसलिए कुछ जो क्वेश्चन है वो थोड़े पहले के ले लेता हूँ ताकि आपका रिवीजन भी होता रहे। तो किस जिले से यहाँ पे इसकी शुरुआत की दोस्तों? जयपुर से। ए ऑप्शन आपका यहाँ पे करेक्ट हो जाएगा। दस जनवरी 2020 को इसकी शुरुआत की गई थी मुख्यमंत्री अशोक गहलोत के द्वारा। ठीक है, जनसेवा अभियान की शुरुआत की गई थी जयपुर से दस जनवरी 2020 को। अगला देखते हैं तीसरा क्वेश्चन कि वर्ल्ड म्यूजिक फेस्टिवल कहाँ आयोजित या फेस्टिवल का आयोजन किस जिले में हुआ था? वर्ल्ड म्यूजिक फेस्टिवल का आयोजन किस जिले में हुआ था या इसका आयोजन कहाँ पे किया गया था? तो ये हुआ था दोस्तों उदयपुर में। डी ऑप्शन आपका यहाँ पे करेक्ट हो जाएगा। ये हुआ था सात से लेके नौ फरवरी 2020 को। डेट भी याद रख लेना, हालांकि डेट वगैरह इतनी इंपॉर्टेंट नहीं है, बस आप ये याद रखना वर्ल्ड म्यूजिक फेस्टिवल 2020 का कहाँ पे हुआ था? उदयपुर के अंदर। बस आपको इतना सा याद रखना है। इसका विषय याद रख लीजिए, we are the world unity in diversity. इसका जो विषय था इस बार का 2020 का वो था we are the world unity in diversity. चलिए अगले क्वेश्चन की यहाँ पे बात करते हैं। चौथा क्वेश्चन के राजस्थान के कार्यवाहक मुख्य न्यायाधीश जिन्हें उड़ीसा के मुख्य न्यायाधीश नियुक्त किया गया है। करंट का मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है ये।
तो अभी उड़ीसा के देखिए दोस्तों इकतीसवें मुख्य न्यायाधीश बने हैं नए, जो कि पहले राजस्थान के रह चुके हैं और राजस्थान के निवासी है, इसीलिए क्वेश्चन इंपॉर्टेंट है। तो कौन बने दोस्तों? मोहम्मद रफ़ीक। सी ऑप्शन आपका यहाँ पे करेक्ट हो जाएगा, जस्टिस मोहम्मद रफ़ीक। अब यहाँ पे बात आती है कि इससे पहले ये जो राजस्थान के थे मुख्य न्यायाधीश, ये कब थे? ये थे 2006 के अंदर। 2006 के अंदर ये राजस्थान के मुख्य न्यायाधीश थे। और अभी जब उड़ीसा के बने हैं, इससे पहले कहाँ के थे? उड़ीसा के इकतीसवें मुख्य न्यायाधीश बन गए, ये आपको पता चल चुकी है बात। लेकिन उड़ीसा से पहले कहाँ के थे? मेघालय के, ये भी आप याद रखना। इसके अलावा ये कहाँ के रहने वाले हैं राजस्थान से, मतलब राजस्थान में कौन से ज़िले के हैं? ये चूरू ज़िले के हैं। चूरू ज़िले के सुजानगढ़ में इनका जन्म हुआ था, ये भी आप चीज़ यहाँ पे याद रखना। सभी चीज़ आपको डिटेल में समझा दी है। जस्टिस मोहम्मद रफ़ीक नाम याद रखना। अगला पांचवा क्वेश्चन कि हाल ही में किस देश की cricket team ICC test ranking में शीर्ष पर पहुंच गई है? अभी ताज़ा जो रैंकिंग आई है आईसीसी टेस्ट रैंकिंग की, उसमें पहले स्थान पर कौन सा देश है, कौन सी क्रिकेट टीम है? तो बात आ रही है यहाँ पे टेस्ट की, तो वह है दोस्तों ऑस्ट्रेलिया। बी ऑप्शन आपका यहाँ पे करेक्ट हो जाएगा। टेस्ट में अगर बात करें ऑस्ट्रेलिया के बाद दूसरे नंबर पर है न्यूजीलैंड और तीसरे नंबर पर है भारत। ये तो बात मैंने कर ली टेस्ट क्रिकेट की। अगर मैं यहाँ पे बात करूँ वनडे की, यानी कि ओडीआई की, तो उसकी भी रैंकिंग आपको यहाँ पे साथ साथ में बता देता हूँ। ओडीआई के अंदर फर्स्ट पे है इंग्लैंड, ठीक है, इंग्लैंड फर्स्ट पे है, दूसरे पे है इंडिया और तीसरे पे है न्यूजीलैंड। फिर से बता देता हूँ, ओडीआई के अंदर जो रैंकिंग है उसमें पहले स्थान पर है इंग्लैंड, दूसरे पर है भारत और तीसरे पर है न्यूजीलैंड। वहीं अगर बात करूँ ट्वेंटी ट्वेंटी की, टी ट्वेंटी रैंकिंग की बात करें तो पहले स्थान पर है ऑस्ट्रेलिया, दूसरे पर है इंग्लैंड और तीसरे पर है भारत। फिर से सुन लेना, टी ट्वेंटी की रैंकिंग की यहाँ पे बात करें तो पहले स्थान पर है ऑस्ट्रेलिया, दूसरे पर है इंग्लैंड और तीसरे पर है भारत। तो सभी रैंकिंग मैंने आपको यहाँ पे बता दी है, टेस्ट के साथ साथ ओडीआई और टी ट्वेंटी भी। चलिए अगले क्वेश्चन की यहाँ पे बात करते हैं कि वर्ल्ड ट्यूना डे कब मनाया जाता है? वर्ल्ड ट्यूना डे कब मनाया जाता है? ट्यूना क्या है ये भी आपको यहाँ पे बताऊंगा। तो ये दोस्तों मनाया जाता है 2 मई को। बी ऑप्शन आपका यहाँ पे करेक्ट हो जाएगा। ट्यूना का, ट्यूना क्या है दोस्तों? एक मछली का नाम, मछली है, ठीक है, फिश है, तो इसके लिए मनाया जाता है। और सबसे पहले ये मनाया गया था 2017 के अंदर। ये दिवस कब मनाया गया था सबसे पहले? 2017 के अंदर। यूनाइटेड नेशन यूएन के द्वारा ये मनाया जाता है, संयुक्त राष्ट्र के द्वारा ये मनाया जाता है, ठीक है, 2 मई को वर्ल्ड ट्यूना डे।
आगे बात करते हैं सातवें क्वेश्चन की। अंतर्राष्ट्रीय अग्निशमन दिवस कब मनाया जाता है? अंतर्राष्ट्रीय अग्निशमन दिवस यानी कि अंतर्राष्ट्रीय fire fighter day, international fire fighter day कब मनाया जाता है? तो दोस्तों ये मनाया जाता है 4 मई को। डी ऑप्शन आपका यहाँ पे करेक्ट होगा। दिवस के क्वेश्चन डेली में लेके आता हूँ साथ साथ में, तो इंपॉर्टेंट है सभी याद करना। आठवां क्वेश्चन, कोयला खनन दिवस यानी कि कोल माइनर्स डे कब मनाया जाता है? ये भी इंपॉर्टेंट है। और दोस्तों अगर आपको इस वीडियो की पीडीएफ चाहिए तो आप हमारे Telegram Channel को ज्वाइन कर लीजिए, उसका लिंक आपको वीडियो के नीचे डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। वहाँ जाके उससे क्लिक कीजिए, Telegram Channel को ओपन कर लीजिए, वहाँ पे आपको सभी पीडीएफ मिल जाएगी, पहले की भी और इस वीडियो की भी। तो यहाँ पे बात करें इसकी कोयला खनन दिवस यानी कि कोल माइनर्स डे की, तो ये भी दोस्तों 4 मई को मनाया जाता है। डी ऑप्शन आपका यहाँ पे करेक्ट होगा। तो आज के सभी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन यहाँ पे डिस्कस कर लिए हैं। अगर आपको वीडियो अच्छा लगा है तो एक लाइक ज़रूर करना, शेयर करना और कोई आपका डाउट है तो कमेंट कर देना। तो दोस्तों धन्यवाद, मिलते हैं एक वीडियो में।